पर्शासन के सक्ति के बाब्जूद समस्ति पूर के कल्यानपुर्थाना च्कत्र के बिर्सिंग पूर में धरले से चल रहा है नकली एबम अवैध मसाले का कारोबार जी हां बिहार की सरकार चाहे जितना जतन करें समस्ति पूर में पर्शासनिक आधिकारी जो भी दावे करें लेकिन कल्यानपुर्थान के बिर्सिंग पूर पंचाट में धरले से नकली एबम अवैध मसाले का कारोबार चल रहा है आम पबलिक भी इसको जानते हैं यह अलग ब 30 को लेकर कुछ मेडिया करमी आज इस गाउं का दोरा किये कई घरों को खुलवा कर देखा गया तो यह बात सामने आई कई घरों के अंदर मिर्च के पावडर का आमबार लगा हुआ था लेकिन मिर्च की कोई धमक या महक नहीं थी फिर पूरी जगव को तलासा गया तो उह मसाला पीषने वाला मसीन भी मिला मसाला मील के बगल में धान की भूसी भी रखी गई थी आशर्ष तो यह बात कहे कि इतनी आबादी में होने के बाबदूद इस कारोबार पर ना किसी आम लोगों को एतराज है ना परसासन के अधिकारियों को दीन दहारे खुलियाम यह ध फल फुल रहा है अस्थानिय परसासन को इसकी भानक है भी या नहीं भी यह तो वे जाने लेकिन आखिर किस कारण से और किस सनक्षन में इस धंधे को अंजाम दिया जा रहा है या जाच कभी से कि सुत्रों का बताना है कि कारोबार को कई लोग अंजाम दे रहे है करीब दर्जणों ऐसे घर मिलेंगे जहां इस धंधे को सर्याम अंजाम दिया जा रहा है बताया जाता है कि यह पीशागवा मसाला दूसरे जीलों में धरले से भी करहा है कई दुसरे ब्रांड के नाम पर भी यह मसाले बेचे जाते हैं इस टीकर दुसरे का और मसाला यहां का आम लोगों के स्वास पर इस मसाले का क्या प्रभाव होगा इसका सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है पर सासन इस मामले को संग्यान में नहीं लेकर करवाई में नहीं करना उचित समझ रही है जिसके करण से आम लोगों में हलकी नाराजगी तो है लेकिन बिरोध करने का जजवा एबम हिम्मत नहीं है बताया जाता है कि पुर्भ में भी कई दल नहीं हच्छापे मारी की थी कई लोग पकरे भी गए थे बाबजूद या धन्धा फिर से अपने रखतार में है इसके बाबजूद भी यह अवैध कारोबारी मानने वाले नहीं आपको बता दें कि या धन्धा धरल्ले से कई लोग यह कर रहे हैं करें आठ नो घरों में इस मसाले का प्यफार इस गाउं में होता है और ताजोग की बात दिया है कि किसी के भी पास इसका लाइसेंस भी नहीं है